हलो डियर स्टुटेंट कैसे हैं आप I hope कि आप सभी का पेपर बहुत अच्छा गया होगा क्योंकि आज का जो English का पेपर था बहुत ही moderate था और थोरा सा easy भी नहीं कह सकते है अंदाजा हो जाएगा जो आपके जो है ना मतलब कितनी तयारी थी ठीक है तो चलिए इस मार्किंग स्कीम को एक एक करके देखते हैं और अगर आप इसी तरीकी का मार्किंग स्कीम पाना चाहते तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ठीक है टेलिग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है वहाँ पे मैं आपको जो है ना पहले ये मार्किंग स्कीम अप्लोड कर देता हो तो वहाँ पर इसे आप डॉनलोड कर सकते हैं और देख सकते हैं ठीक है तो चलिए अगर आप चाहते हैं हमारे साथ जूर करके भी पढ़ना तो इसका भी लिंक मैं टेलिग्राम पर डालता हूँ गूगल मीट हो या फिर आपका जो है ना जूम इसको कि यह आपका जो है ना नोट है जो पैसिस का अंसर है यह आपका ठीक है दस नंबर कहाँ कि इस सारे अंसर है एक एक करके आप ठीक है विजुल इंप्यार्ड के लिए भी था इनका भी है अंसर कि लेटर का है यह किस तरीके से आपको फ्रेइम करना है था ठीक है अग्यार्ट है यह आपका कम्प्लीट मार्किंग स्कीम है अच्छे से आप मैच कर सकते एक करके ठीक है क्लास ट्वेल्ध का है यह माकिन स्कीम ठीक है और आपको अगर डियर स्टुन पसंदा रात वीडियो को जरूर लाइक कीजिए ठीक है और चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब करवा दीजिए ठीक है काफी बहुत ही इजी पेपर था ज़्यादा डिफकल्टी भी नहीं था और आप NCRT की तैयारी से पढ़िए ठीक है आपका जो बुक है NCRT का इंगलिश से भी पढ़िए और जो भी सब्जेट का है NCRT पे ज़्यादा फोकस किजिए क्योंकि वहीं से आपके कोश्चन बनते हैं और आपका जो युनिवर्सिटी में एडमिशन होगा 12 के बाद तो वो भी आपका NCRT बुक से ही वहाँ से पूछी जाती है डीटेल में तो आई होप कि आप अच्छे से समझ गया होंगे ठीक है चलिए थेंक्यू फोर वाचिंग वीडियो को लाइक जरूर कर दीजे चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और अपने दोस्तों तक सेर कर दीजे हमारे साथ जरूर करके पढ़ना चाहते हैं तो जरूर पढ़िए आपको लिंक डिस्क्रेशन बॉक्स में हैं वहाँ से टेलिग्राम पे जॉइन हो लिजे वहाँ हम गूगल मीट और जूम एजूकेशन वगरे से क्लास लेते तो वहाँ पे आप पढ़ सकते हैं ठीक है और अगर सबसे पहले चाहते हैं मार्किंग स्कीम तो आप जरूर से जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ठीक है आपको मिल जाएगा चलिए बाबाई टेक कियर है वे नहीं स्टे